Hello friends, कैसे हो? मेरा नाम है sanjiv manjotra और आज हम एक marketing का बहुत ही बढ़िया टॉपिक लेके आए हैं और ये बहुत ही एक हम कह सकते हैं कि बेसिक सा टॉपिक आपको नज़र आएगा, पर उस बेसिक से टॉपिक में भी काफ़ी कुछ आपको सीखने को मिलेगा। और ये एक marketing management का एक बेसिक कॉन्सेप्ट है। अगर आप नाम सुनेंगे तो आप सोचेंगे कि अच्छा ये चीज़ है, ये तो बहुत सिंपल है, पर नहीं, पर उस चीज़ का भी, उस वर्ड का भी कोई ना कोई मतलब निकलेगा। तो आज हम जो बात करेंगे वो बात करेंगे marketing management का topic, that is product. Product क्या होता है, चलिए देखते हैं। जैसा कि आ, मैंने भी बात की है कि हम आज जो टॉपिक पे डिस्कस करने जा रहे हैं उसका नाम है product. तो पहले तो एक सिंपल सी एक डेफिनेशन समझते हैं कि marketing की, वैसे तो वैसे product की बात करें तो product होता क्या है। हम कहते हैं ना कोई भी चीज़ जो हम आ, हमारे पास कोई भी चीज़ पड़ी है उसे हम product बोल देते हैं, पर टेक्निकली या marketing की लैंग्वेज में उसके मायने थोड़े से बदल जाते हैं। अब वो मायने कैसे बदलते हैं, जैसे डेफिनेशन क्या बता रही है, सिंपल सी डेफिनेशन क्या कह रही है, bundle of benefits which are being offered to the customers to satisfy them. कहते हैं एक product क्या है, product basically bundle of benefits. आप कोई भी चीज़ बाय करते हो, क्यों करते हो? हम बाय इसलिए करते हैं कि हमें कुछ ना कुछ उससे फ़ायदा हो। फॉर एग्जांपल कोई भी कोई भी टूथ टूथ टूथब्रश क्यों लेते हो? कि हम अपने दांत साफ कर सकें, बस उससे कुछ ना कुछ हमें बेनिफिट हो सके। तो product भी एक ऐसी चीज़ है जिसमें हम कह सकते हैं जिसमें बेनिफिट्स ही बेनिफिट्स हों, बंडल ऑफ बेनिफिट्स, वो बेनिफिट्स जो कस्टमर को सेटिस्फाई कर सके। तो हर कंपनी क्या चाहती है, ऐसे प्रोडक्ट्स बनाती है, ऐसे बनाना चाहती है, और ये कस्टमर्स इस तरीके के प्रोडक्ट्स चाहते हैं जिनसे वो ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट्स कह सकते हैं ले सकते ले सकें, या वो कंपनी हम कह सकते हैं कि कंपनीज वो product बनाएगी जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट्स हों और ज़्यादा से ज़्यादा अपने कस्टमर्स को सेटिस्फाई कर सकें। तो ये सिंपल सी डेफिनेशन क्या आ गई है, bundle of benefits which are being offered to the customers to satisfy them. पर एक और डेफिनेशन जो थोड़ी सी और ज़्यादा हम कह सकते हैं, ये तो चलो हम कह सकते हैं थोड़ी सी लेमैन लैंग्वेज में आ, आ गई थी, और ये थोड़ी सी marketing की लैंग्वेज है। Product is anything that can be offered to a market for attention, acquisition, use और कंजप्शन। कहते हैं product क्या है? Product बेसिकली हम कर सकते हैं कि कोई भी चीज़ जब हम मार्केट में ऑफर करते हैं, अपने कस्टमर्स को देते हैं, अपने कस्टमर्स के लिए लॉन्च करते हैं, मार्केट में लॉन्च करते हैं, तो वो क्या करना चाहिए, वो उस, उस प्रोडक्ट का हम कह सकते हैं बेसिक दायित्व क्या होना चाहिए, फीचर क्या होना चाहिए कि वो क्या करे, अटेंशन क्रिएट करे। प्रोडक्ट जब हम मार्केट में लॉन्च करें, कोई भी मार्केटर की यही मंशा रहती है हमेशा कि जब भी प्रोडक्ट लॉन्च करे तो सबसे पहले क्या करे, अटेंशन क्रिएट करे कि हाँ मैं भी हूँ, मेरा भी कोई वजूद है, मेरे भी मेरे भी कोई कॉम्पिटिटिव एडवांटेज है, दूसरे कंपटीशन से, कॉम्पिटिटिव जो हमारे कॉम्पिटिटर्स हैं उनसे हमारा प्रोडक्ट डिफरेंट है। तो वो अगर डिफरेंट होगा तभी वो क्या करेगा, अपनी अटेंशन क्रिएट करेगा। ठीक है, जैसे आ, कोई भी प्रोडक्ट ले लो, जब भी कोई नया प्रोडक्ट लॉन्च करते हैं, नई गाड़ी आती है, नई कार लॉन्च करते हैं, जैसे होते हैं फेस्टिवल सीजन्स में करते हैं, तो जैसे अभी कुछ हम देख रहे हैं बेसिकली इलेक्ट्रिक स्कूटीज़ आ गई हैं, इलेक्ट्रिक कार्स आ गई हैं, तो वो इलेक्ट्रिक कार्स पे हम देखते हैं कि इलेक्ट्रिक कार्स तो आ रही हैं पर एवरेज कितना दे रही है, मतलब कितने किलोमीटर्स रन करेंगी। अगर एक बार हम चार्ज करेंगे, चार्ज करने पे वो कितने किलोमीटर चलेगी। जैसे कोई कहता है 200 किलोमीटर चलेगी, कोई कहता है 300 चलेगी, कोई 400। मतलब वो अगर हम 400 या 500, अभी तो 400 या 500 किलोमीटर वाली कोई नहीं आई, जब आ गई तो वो क्या करेगी, एकदम से अटेंशन क्रिएट करेगी। तो हम हमारा मेन मकसद भी यही होता है कि जब भी कोई प्रोडक्ट मार्केट में आए तो सबसे पहले क्या करे, अटेंशन क्रिएट करे, एक्विजिशन, उससे हमें कुछ मिले, कमाई हो। मार्केटर क्या कहता है, जब भी मैं प्रोडक्ट मार्केट में लाऊं तो उससे मुझे फ़ायदा हो, उससे मुझे प्रॉफिट हो, उससे मुझे कुछ पैसा आए। और यूज़ और कंजम्पशन, उसका कोई यूज़ हो, उसे लोग कंज्यूम करें या कस्टमर्स उसे कंज्यूम करें, यूज़ करें, उससे बेनिफिट्स अर्न करें। ठीक है, तो बेसिकली यही मार्केटर की तरफ से भी हम कह सकते हैं या कंज्यूमर की तरफ से भी कह सकते हैं कि हमेशा जो मार्केटर का यही हमेशा रहता है कि वो ऐसा प्रोडक्ट लॉन्च करे जो अटेंशन क्रिएट करे एकदम से, और वो अपने कस्टमर्स को सेटिस्फाई करे, कस्टमर्स उसे यूज़ करें, कंज्यूम करें। तो कस्टमर्स भी यही चाहता है कि एकदम से जब नया प्रोडक्ट आता है तो वो उसे लगता है कि वो प्रोडक्ट जो लॉन्च हुआ है वो प्रोडक्ट वो क्यों बाय करे, वो क्यों बाय करे, वो बाय तभी करेगा जब वो उसको लगेगा कि वो प्रोडक्ट बाकी कॉम्पिटिटर से थोड़ा सा <coughs> सॉरी अलग है, अलग होगा, अलग होगा तो उसे वो बाय करेगा, यूज़ करेगा, कंज्यूम करेगा। ठीक है, तो ये छोटी सी एक बेनिफिट जो हम कह सकते हैं डेफिनेशंस थी। तो अब इसमें एक और चीज़ आती है कि प्रोडक्ट में हम टेंजिबिलिटी भी कह सकते हैं।
टेंजिबिलिटी क्या है कि प्रोडक्ट में जिस टेंजिबल का मतलब क्या होता है कि जिस चीज़ को हम प्रोडक्ट को हम फील कर सके, टच कर सके, वो प्रोडक्ट को हम ऐसा प्रोडक्ट हो जो टेंजिबल हो, जो हम फील कर सकें, जो हम उसे महसूस कर सकें, ठीक है। और जो उसके रिलेटेड जो सर्विसेज मिले, इनटेंजिबल सर्विसेज, इनटेंजिबल सर्विसेज क्या होती हैं? इनटेंजिबल सर्विसेज करते हैं जिसे हम टच नहीं कर सकते, जिन्हें हम टच नहीं कर सकते, जस्ट हम फील कर सकते हैं। टेंजिबल क्या था? जिसे हम टच कर सकते हैं, टच कर सकते हैं। इनटेंजिबल जो हमें फिजिकली नहीं देख सकते। ये इस, इसमें, इसमें क्या आती है टेंजिबिलिटी में? बेसिकली क्या चीज़ है? फिजिकल, फिजिकल एविडेंस कह सकते हैं। फिजिकली हम प्रोडक्ट को टच करके देख सकते हैं, उसको फील कर सकते हैं, हाथ लगा के या जैसे भी। इनटेंजिबिलिटी, इनटेंजिबिलिटी प्रोडक्ट में होती है। वैसे सर्विसेज केस में इंटेंजिबिलिटी की बात करते हैं, पर प्रोडक्ट के केस में भी इंटेंजिबिलिटी होती है। किस, किसके रिलेटेड? प्रोडक्ट से जुड़ी हुई जो सर्विसेज होती हैं, प्रोडक्ट से रिलेटेड जो सर्विसेज होती हैं, उन सर्विसेज में क्या होती है? इंटेंजिबिलिटी, मतलब उससे उन सर्विसेज को आप फील कर सकते हो। प्रोडक्ट से, प्रोडक्ट के साथ रिलेटेड जो उसके साथ प्रोडक्ट के साथ जो सर्विसेज आती हैं, उनको हम सिर्फ और सिर्फ क्या कर सकते हैं? फील कर सकते हैं, ठीक है। तो ये टेंजिबिलिटी और इनटेंजिबिलिटी दोनों चीज़ें प्रोडक्ट में होती हैं, ठीक। जैसे मैंने अभी टेंजिबिलिटी की बात कर रहा था, तो उसमें से हम बात करें आगे तो फिर है हमारे पास कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ प्रोडक्ट। प्रोडक्ट के कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं, ये मैंने कुछ लिख दिए हैं कैरेक्टरिस्टिक्स जो हमने पहले भी बात की है। सबसे पहले हमारे पास क्या आती है? टेंजिबिलिटी। सबसे पहले हमारे पास क्या आती है? दैट इज द टेंजिबिलिटी, मतलब टच, सी, फील। मतलब प्रोडक्ट टेंजिबिलिटी क्या है? जिसे आप टच कर सकते हो, फील कर सकते हो, देख सकते हो। प्रोडक्ट की करैक्टरिस्टिक्स की बात कर रहा हूं, प्रोडक्ट वो चीज है, ठीक है, जिसको आप टच भी कर सकते हो, ठीक है, ये मार्कर है, टच कर सकते हो, फील कर सकते हो, देख भी सकते हो, ठीक है। इनटेंजिबल एट्रीब्यूट्स में क्या आएगा? इनटेंजिबल एट्रीब्यूट्स में क्या है जिसमें हम बात कर सकते हैं, जैसे इसके साथ जैसे मैंने बात की, जो हम देख नहीं सकते, सिर्फ और सिर्फ महसूस कर सकते हैं, जो सर्विसेज इसके साथ ऑफर होती हैं। कहने का मतलब, जब भी कोई बाइक लेते हैं, मान लो गाड़ी लेते हैं, ठीक है, गाड़ी तो ले ली, गाड़ी को अपने अगर, अगर हम टेंजिबल एट्रीब्यूट की बात करें तो टच भी कर सकते हो, फील भी कर सकते हो, देख भी सकते हो, पर उसके साथ जो आपको, उसके साथ जो आपको उसके एसोसिएटेड फीचर्स मिलते हैं। जो क्या मिलते हैं हमारे पास? एसोसिएटेड फीचर्स, मतलब जो भी सर्विसेज ऑफर की जाती है गाड़ी के साथ, जैसे फ्री सर्विसेज हो जाती हैं, ठीक है, आपकी जो फ्री सर्विसेज पहली जो तीन, जो दो या तीन जो आपकी पहली सर्विसेज होती हैं वो आपकी फ्री होती हैं, वो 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 चीज़ें किस में आती हैं? हमारी इनटेंजिबल एट्रीब्यूट्स में आती हैं। उसके बाद हमारा अगला पॉइंट क्या है? That is the associated attribute. Associated attribute में क्या आ सकता है हमारा? That is the brand, warranty, brand आ सकता है, उसकी वारंटी आ सकती है, उसकी पैकेज आ सकती है, पैकेजिंग आ सकती है, पैकेज, ये चीज़ें आ सकती हैं। पर इसको समझना कैसे है? जैसे एक मैं सिंपल एग्जांपल दूंगा कि प्रोडक्ट को लोग, उस प्रोडक्ट को लोग प्रोडक्ट से ना जाने, किसी ब्रांड के साथ जाने, ब्रांड के नाम से जाने। जैसे टूथपेस्ट, टूथपेस्ट की जब भी बात आती है तो लोग कॉलगेट बोलते हैं ज़्यादा। क्या बोलते हैं? दैट इज़ कॉलगेट दे दो। मतलब टूथपेस्ट को, टूथपेस्ट तो प्रोडक्ट है ना, प्रोडक्ट को प्रोडक्ट नहीं बोल रहे, वो क्या बोल रहे हैं? ब्रांड का नाम ले रहे हैं, दैट इज़ द कॉलगेट। क्या नाम ले रहे हैं? दैट इज़ द कॉलगेट। इसका मतलब कॉलगेट ने इस तरीके से, ब्रांड ने इस तरीके से अपने को एस्टेब्लिश कर दिया कि प्रोडक्ट को ही रिप्लेस कर दिया, जो टूथपेस्ट है उसको ही रिप्लेस कर दिया अपने ही, अपने ही नाम से, अपने ही ब्रांड से। इसका मतलब कितना पावरफुल ब्रांड होगा, ठीक है। जैसे मिनरल वाटर की बात करें, मिनरल वाटर की बात करें तो नाम क्या आता है? बिस्लेरी। कई लोगों को पता ही नहीं है, कई लोग क्या सोचते हैं, नाम क्या देते हैं मिनरल, ये नहीं कहते मिनरल वाटर दे दो, ये कहते हैं बिस्लेरी दे दो। चाहे वो किनले हो चाहे कोई भी हो, उनका मतलब मिनरल वाटर का मतलब ही बिस्लेरी है, नूडल्स का मतलब ही मैगी है। इसे हम बोलते हैं that is the associated attribute. उसके बाद हमारे पास क्या आता है? उसके बाद हमारे पास क्या आता है? एक्सचेंज वैल्यू। कि एक्सचेंज वैल्यू में क्या कि प्रोडक्ट जो, वो product that is capable of, capable of exchange, capable of exchange at, exchange at mutual agreed price. Product capable होना चाहिए कि that is capable of exchange at mutual agreed price. Mutual मतलब मार्केटियर और कंज्यूमर दोनों।
ठीक है, तो प्रोडक्ट की कुछ एक्सचेंज वैल्यू होनी चाहिए कि मतलब आसानी से मार्केटियर अपने टारगेट कंज्यूमर को टारगेट कंज्यूमर को बेच सके और जो कस्टमर है उस प्रोडक्ट को आसानी से बाय कर सके। ठीक है, ये नहीं, ऐसे नहीं आप, आप ये कह सकते हो कि अच्छा तो जो मर्सिडीज़ है तो वो कोई लोअर क्लास को, वो कैसे, उसमें तो म्यूचुअल एग्रीड प्राइस हुआ ही नहीं। नहीं, मैंने वर्ड बोला टारगेट मार्केट, टारगेट कंज्यूमर्स जिनको वो टारगेट कर रहे हैं। ठीक है, अगर मर्सिडीज के साथ हम हायर अपर क्लास को अपर क्लास को टारगेट करेंगे तो उनमें वो हम कह सकते हैं म्यूचुअल एग्रीड प्राइस होगा। अगर वो बना रहे हैं, इतनी महंगी कार बना रहे हैं, तो आगे उसको बाय करने वाले भी बैठे हैं, वो आसानी से उसे बाय कर लेंगे। ठीक है, तो उस प्रोडक्ट की क्या होनी चाहिए, that is the capable of exchange at mutual agreed price. फिर उसके बाद <clears throat> हमारे पास क्या आता है, that is the customer satisfaction. मतलब कि वो प्रोडक्ट, प्रोडक्ट क्या करे, ऑफर करे, जो प्रोडक्ट से जो भी बेनिफिट्स हों वो क्या करें, ऑफर कस्टमर सेटिस्फैक्शन। भाई हम प्रोडक्ट क्यों लेते हैं? प्रोडक्ट हम लेते हैं कि वो जो हमें जिस चीज़ की ज़रूरत है, जो हम उससे बेनिफिट चाहते हैं, जो हम उससे डिमांड कर रहे हैं, वो हमें मिले। मिलेगा सेटिस्फाई होंगे, मिलेगा कस्टमर सेटिस्फाइड होगा। जैसे एग्जाम्पल, जैसे हम कह सकते हैं कोई ब्यूटी प्रोडक्ट्स हैं, लोग ब्यूटी प्रोडक्ट्स क्यों लेते हैं? यही ना कि सुंदर दिखने के लिए है, यही कहते हैं कि मैं सुंदर दिखूं, अच्छा दिखूं, अच्छी दिखूं। तो वो अगर उस प्रोडक्ट से उसको वो बेनिफिट मिल रहा है, अगर ब्यूटी प्रोडक्ट्स लिए हैं तो वो जो ब्यूटी प्रोडक्ट्स जो सोच के कस्टमर ने वो प्रोडक्ट बाय किया था, तो वो अगर उसको सेटिस्फाई कर रहा है, अगर हम कह सकते हैं कि उसके रंग साफ हो जाएगा या डेंड्रफ ख़त्म हो जाएगी, ये चीज़ें अगर वो बेनिफिट जो जिसके लिए उसने कहा है, सोचा है, डिमांड किया, प्रोडक्ट बाय किया है सोच के, अगर वो उसकी जो उसको जो चाह रहा था बेनिफिट वो उसको मिल रहे हैं, सेटिस्फाई कर रहा है वो प्रोडक्ट, तो, तो वो प्रोडक्ट को कस्टमर बाय करेगा, बार बार बाय करेगा। बार बार बाय मतलब वो कस्टमर सेटिस्फाइड है। अगर कस्टमर सेटिस्फाइड होगा तभी वो उस प्रोडक्ट को बाय करेगा। तो प्रोडक्ट का करेक्टरिस्टिक क्या है, एक और करेक्टरिस्टिक क्या होगा, कस्टमर सेटिस्फेक्शन। हम प्रोडक्ट बनाते हैं तो उसमें क्या होना चाहिए कि कस्टमर जो डिमांड कर रहा है, जो बेनिफिट ढूंढ रहा है, उसको वो मिल सके, उसको वो हम प्रोवाइड कर सकें। ठीक है, तो ये हमारे कुछ प्रोडक्ट के characteristics: tangibility, intangible attributes, associated attributes, exchange value, customer satisfaction. ये सारी चीजें मिलके एक प्रोडक्ट बनता है, एक प्रोडक्ट तैयार होता है। ठीक है, उसके बाद हमारे पास कुछ प्रोडक्ट लेवल्स आते हैं। मैंने अभी बात की प्रोडक्ट लेवल्स। जो भी कोई मार्केटियर है उसको इन लेवल्स के बारे में सोचना होगा और इन लेवल्स को, इन लेवल्स को फुलफिल करके अपने कस्टमर्स को सेटिस्फाई करना होगा। These levels will, we can say at each level we are adding customer value. हम कस्टमर को सेटिस्फाई कर रहे हैं। हमारा अल्टीमेटली मकसद क्या है marketing में? मेरा, हमारा मकसद क्या होता है कि ultimately to satisfy the needs and wants of the customers. तो प्रोडक्ट के कुछ लेवल्स हैं, मिनिमम से लेकर मैक्सिमम, जो लोगों की एक्सपेक्टेशंस होती हैं, कस्टमर्स की एक्सपेक्टेशंस होती हैं, उनको मार्केटर को एनालाइज करना पड़ेगा और एनालाइज करके उनको, उन डिमांड्स को फुलफिल करके, उनकी नीड्स को फुलफिल करके उनको सेटिस्फाई करना पड़ेगा। तो सबसे पहले, सबसे पहले हमारे पास क्या आते हैं, that is the core benefits. इसे हम क्या बोलते हैं, that is the fundamental level. क्या बोलते हैं? Fundamental level. हमारे पास पांच लेवल्स हैं, core benefits, basic product, expected, augmented product और पोटेंशियल प्रोडक्ट। और सबसे पहले हमारे पास क्या आता है, that is the core benefit. Core benefit में हमारे पास सबसे पहले ये हमारा हमारे पास क्या आ गया, that is the fundamental level. मान लो कोई भी होटल है, होटल का जो कोर बेनिफिट है वो क्या है, हम कोर बेनिफिट क्या होना चाहिए, उसमें लोग क्या करते हैं, उसमें रेस्ट और स्लीप। हमारा मकसद क्या हो, हमारा हम कभी आ, कहीं पे भी जाते हैं, कहीं पे भी कुछ किसी दूसरी सिटी में जाते हैं तो हम वहाँ पे क्या लेते हैं, होटल लेते हैं। क्यों होटल क्यों लेते हैं? वहाँ पे हमारा मेन मकसद क्या होता है कि वहाँ पे हम रेस्ट करें, सोएं, ठीक है। हमारे पास कोई रहने के लिए कोई हम जगह ढूंढते हैं तो उसमें हमारे पास क्या आ गया, होटल। तो होटल हमारा जो कोर बेनिफिट है होटल का वो क्या है, that is the sleep और रेस्ट। मार्केटर क्या सोचेगा अपने आप को, ठीक है, marketer must see themselves as a benefit providers. वो सोच रहा है कि मैं बेनिफिट प्रोवाइडर हूं, क्योंकि कस्टमर अगर कोर बेनिफिट की बात कर रहा है तो वो क्यों आया होटल में, क्यों उसने होटल बुक करवाया है, सोने के लिए, रेस्ट करने के लिए, ठीक है। तो वह किस तरीके से उसको जो, जो सोच के आया है उसको किस तरीके से मैं सेटिस्फाई कर सकूं, उसकी जो बेसिक नीड्स हैं उनको किस तरीके से फुलफिल किया जा सके। उसके बाद हमारे पास क्या आता है, जो बेसिक प्रोडक्ट, जो कोर बेनिफिट्स हैं वो किसमें कोशिश करता है मार्केटर कन्वर्ट करने में, बेसिक प्रोडक्ट में। किसमें कोशिश करेगा, that is a basic, basic product, ठीक है। तो उसमें बेसिक प्रोडक्ट में होटल की बात करें तो क्या हो सकता है, बेसिक चीज़ें क्या होनी चाहिए इसमें, जैसे आ, हम कह सकते हैं बेड हो सकता है, बाथरूम जो वॉशरूम बोलते हैं, ठीक है, टॉवल, ये चीज़ें क्या हैं, उसके बेसिक प्रोडक्ट जो उसे कस्टमर को सेटिस्फाई कर सकती हैं। ठीक है, तो कस्टमर हमेशा ये सोचता है कि ये बेसिक चीज़ें तो होंगी, तो ये कस्टमर मार्केटर को ये चीज़ें भी प्रोवाइड उसको करनी पड़ेंगी। ठीक है, बेसिक प्रोडक्ट होते हैं टॉवल, बेड, बाथरूम, ये तो एक्सपेक्ट करके चलता है ना। जो भी कस्टमर किसी होटल को होटल को होटल में रहने के लिए आया तो वो क्या बेसिक बेसिक चीज़ें, वो जो बेसिक प्रोडक्ट है वो तो चीज़ें जो नेसेसिटीज़ हैं उसको तो वो आ, सोचेगा ना कि ये चीज़ें उसको मिलेंगी मिलेंगी, जैसे टॉवल हो गया, जैसे वॉशरूम वहाँ पे अवेलेबल होगा, या हम कह सकते हैं वहाँ पे बेड तो अवेलेबल होगा क्योंकि उसने वहाँ पे क्या करना है, रेस्ट करनी है। उसके बाद उसके बाद हमारा थर्ड लेवल क्या आता है, third level that is the expected level. ठीक है, तो इसमें जो भी हम कह सकते हैं एक्सपेक्टेशंस, जो एक्सपेक्टेशंस होती हैं कस्टमर्स की, जो एक्सपेक्टेशंस होती हैं कस्टमर्स की किससे, होटल से, होटल की सर्विसेज से। उसमें क्या आ सकता है, जैसे वो कहेगा अगर बेड मिला है, बेड तो मिलना ही मिलना, पर बेड भी कैसा होना चाहिए, that is a clean. Towel है तो टॉवल भी कैसा होना चाहिए, that is fresh, fresh towel हो, यूज ना हो। ठीक है, ये क्या होती है, दैट इज द एक्सपेक्टेड. ये दोनों दोनों तरफ से हम कह सकते हैं, मार्केटर की तरफ से भी लेवल्स कह सकते हैं और कस्टमर की तरफ से भी। कस्टमर ये चीज़ें एक्सपेक्ट कर रहा है और मार्केटर को वो चीज़ें उसे प्रोवाइड करनी होगी, उसको जल्दी से जल्दी समझना होगा कि कस्टमर को ये चीज़ें चाहिए या ये चीज़ें कस्टमर एक्सपेक्ट कर रहा है, अगर एक्सपेक्ट कर रहा है तो उसको वो चीज़ें मिलनी चाहिए, मिलेगी, कस्टमर सेटिस्फाई होगा तो हम कह सकते हैं वो बार बार आपका प्रोडक्ट बाय करेगा या सर्विसेज बाय करेगा, तो वो किसके बेनिफिट, किस, किसके लिए बेनिफिट होगा, वो मार्केटर के लिए भी होगा और कस्टमर के लिए भी होगा। ठीक है, तो उसके बाद उसके बाद हमारे पास क्या आता है, दैट इज द ऑगमेंटेड. उसके बाद क्या आती है हमारी हमारी क्या आती है, that is the fourth level is the augmented augmented product. Augmented product, augmented product का मतलब क्या है कि जैसे ऑगमेंटेड प्रोडक्ट में क्या है कि जो कस्टमर की एक्सपेक्टेशंस से ऊपर हो, जो कस्टमर ने सोचा नहीं था वो हम प्रोवाइड करें तो कस्टमर कितना खुश होगा। कस्टमर ने सोचा था कि ठीक है ये क्लीन, यहाँ तक मैंने सोचा था कि क्लीन टॉवल होगा, फ्रेश फ्रेश टॉवल होगा, क्लीन बेड होगा, पर अगर मार्केटियर उसको फ्री वाईफाई फैसिलिटी दे दे, स्विमिंग पूल दे दे, तो वो कस्टमर क्या हो, हाईली डिलाइटेड। तो इससे भी कस्टमर क्या होगा, सेटिस्फाई होगा। इसे हम बोलते हैं ऑगमेंटेड, इसे क्या बोलते हैं, that is the augmented product. उसको जिम मिल जाए, उसको रूम सर्विसेज मिल जाए, तो ये चीज़ें उसने एक्सपेक्ट, एक्सपेक्टेड नहीं की थी। एक्सपेक्ट तो यही किया था क्लीन, अ, बेड होगा, फ्रेश टॉवल होगा, पर अगर उसको ये चीज़ें एक्स्ट्रा मिल जाए साथ में जो सोचा नहीं था वो चीज़ें मिल जाएं तो वो और ज़्यादा सेटिस्फाई हो जाएगा। तो उसे हम बोलते हैं that is the augmented product. क्या बोलते हैं, that is the augmented product. Next is fifth, fifth level, उसे बोलते हैं that is the potential product. ठीक है, इसमें क्या होता है कि कंपनी जो होती है वो नए तरीके सोचती है कि किस तरीके से कस्टमर को सेटिस्फाई कर सके। यहां तक तो ठीक है, इसे बोलते हैं पोटेंशियल प्रोडक्ट। जब हम न्यू वेज, नए तरीके सोचते हैं टू सेटिस्फाई द कस्टमर्स, कि हम किस तरीके से अपने कस्टमर्स को सेटिस्फाई कर सकें, कि हमारा प्रोडक्ट ले, हमारी सर्विसेज ले, हमारा प्रोडक्ट लेके कस्टमर लॉयल हो जाए, बार बार हमारा विजिट करे, बार बार हमारे प्रोडक्ट को बाय करे। तो जैसे सपोज मैं कहूँ कि जैसे होटल की बात ही कर रहे थे, तो उसमें क्या है कि जैसे होटल से जैसे बाहर निकला उसको कूपन दे दिए कि आप नेक्स्ट टाइम जब कभी आओ तो आपको, जब भी आप विजिट करोगे तो अगली बार आने पे आपको सिक्सटी परसेंट, सेवेंटी परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। तो कस्टमर क्या हो जाएगा, काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाएगा। तो ये, ये कुछ लेवल्स हैं प्रोडक्ट के, ये प्रोडक्ट के कुछ लेवल्स हैं जो लेवल्स को अंडरस्टैंड करना पड़ेगा। किसको, मार्केटियर को, कि कस्टमर इस, इस लेवल पे ये चीज़ें डिमांड कर रहा है या वो एक्सपेक्ट कर रहा है, उसको फुलफिल करना होगा। ठीक है, तो ज-, जो भी मार्केटियर, जो भी कंपनीज इस तरीके की जो, जो प्रोडक्ट लेवल्स हैं उनको समझ आएगी तो वो क्या करेगी, अपने कस्टमर्स को ज़्यादा सेटिस्फाई कर पाएगी। ठीक है, हर एक स्टेप जो हम कह सकते हैं, हर एक स्टेप को वो अच्छे से जांचे परखेगी तो जो सेटिस्फेक्शन लेवल होगा कस्टमर का वो बढ़ जाएगा, लॉयल्टी बढ़ जाएगी, तो वो प्रोडक्ट आपका बाय करेगा। तो ये था हमारा आज का topic, that is the product. नाम तो छोटा सा था प्रोडक्ट, पर उसको हमने देखा, अच्छे से देखा, उसकी डिटेल में समझा कि प्रोडक्ट एक्चुअल में मार्केटिंग की भाषा में, लैंग्वेज में क्या होता है। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही, मुझे इजाज़त दीजिए। Thank you, good bye, take care.